लूट का नाम बिहार, सुशासन राज में लूट मची है, जितना चाहो लूट लो। और फिर कर दिया ज्वेलरी दुकान पर हाथ साफ, पूरा का पूरा साफ, एकदम नीट एंड क्लीन। देखिए औरंगाबाद में दिनदहाड़े ये क्या हो रहा है, कैसे दिनदहाड़े भयंकर लूट मची, बेखौफ बदमाशों का खुला आतंक मचा हुआ है। एक ज्वेलरी शॉप में तीन बदमाश घुसे, पिस्तौल निकाला और दुकान वालों पर सीधा तान दिया, बुरी तरह से मारा। देखिए कि कैसे शहर के बीचों बीच पुलिस की नाकामी और चोरों के हौसले बुलंद दिखे। दिनदहाड़े एक ज्वेलरी शॉप को तीन लुटेरों ने पिस्टल का भय दिखाकर पूरी दुकान लूट ले गए। इस घटना का सी सी टी वी फुटेज भी सामने आया है, जिसको देखकर आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। सी सी टी वी फुटेज में साफ दिख रहा है कि नकाबपोश लुटेरे दुकान में घुसने के बाद पहले दहशत फैलाते हैं। इस दौरान लाल टी शर्ट में एक नकाबपोश दुकान वाले पर हमला करता है, उन्हें जूतों से मारता है। जेवर लूटने के बाद लुटेरे बड़ी आराम से दुकान से पल्सर बाइक पर सवार होकर तेजी से जाते हैं, लेकिन थोड़ी दूर जाते के साथ स्पीड ब्रेकर आता है और लूट के सामान के चलते बाइक लुढ़क जाती है और सारे लुटेरे सड़क पर छितरा जाते हैं। लोग पकड़ने के लिए दौड़ते हैं, लेकिन चोर हवाई फायरिंग कर वहां से भाग जाता है। लेकिन इस पूरे घटना के दौरान पुलिस कहीं दूर दूर तक दिखाई नहीं देते। लुटेरे पहले मन भर लूट मचाते हैं, आतंक मचाते हैं, फायरिंग करते हैं और पुलिस को ठेंगा दिखाते चलते बनते हैं। और यहाँ आपको बता दें कि घटना उस जगह पे हुई है जहां से पाँच सौ मीटर की दूरी पर एस पी, डी एम, सांसद और विधायक का घर है। वहां देखिए कि चोरों के हौसले कितने बुलंद हैं, वहां लूट मचा दिया। और ये पूरी घटना सी सी टी वी में कैद है। मात्र दो मिनट के भीतर तीन बदमाशों ने किस तरह से लूट की इस घटना को अंजाम दिया, वो सब कुछ सी सी टी वी में देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि आखिर सुशासन राज कहाँ कायम है, बिहार में सुशासन का राज कितना है, सुशासन राज में चोरों के अंदर शासन प्रशासन का कितना खौफ है। आपको बता दें कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बिहार में सुशासन वाले राज का ढोल पीटते नहीं थकते, लेकिन उनके सुशासन की भद्द इन घटनाओं से पिट जाती है। इन घटनाओं को देखने के बाद नीतीश के सुशासन राज वाला दावा पूरी तरीके से मजाक लगता है। औरंगाबाद से अविनेश कुमार सिंह की रिपोर्ट, bihar tak.